Welcome back students. बेटा अब हम लोग अपनी मैथ्स की बुक निकालेंगे। कौन सी बुक निकालेंगे? मैथ्स की। अब हम हमारी इंग्लिश की एक्सरसाइज तो हो गई, अब हम अपने मैथ्स की एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। देखिए स्क्रीन पे, अपनी अपनी स्क्रीन पे देखिए, आप सभी के पास ये वाली बुक होगी, ठीक है। और जिसके पास बुक नहीं है वो मम्मा से बोल, सॉरी पापा से बोल के बुक मंगवा लो, ठीक है। पापा जाएंगे लाने ना, तो उनसे बोल के आप बुक मंगवा लो। उसके बाद हम लोग घर पर ही पढ़ाई करेंगे, ठीक है बेटा, क्योंकि हम घर पे रहेंगे, घर पे रहेंगे तो सेफ रहेंगे, ठीक है। सुरक्षित रहना है तो घर पे रहना है, ठीक है। तो आप सभी लोग अपनी बुक को खोल लीजिए। अब हम लोग मैथ्स की एक्सरसाइज अपनी कंप्लीट करेंगे, ठीक है बेटा। ये देखिए, अब हमने अपनी मैथ्स की बुक खोल ली, पेज नंबर टेन, ठीक है। पेज नंबर टेन आप सभी लोग खोल लीजिए। हाथ में पेंसिल होनी चाहिए आप सभी के, ठीक है बेटा। सभी के पास पेंसिल है ना? वेदांश, आप पेंसिल नहीं लिए हो? लिए हो ना? वेरी गुड, गुड बॉय बेटा। आप आप सभी ने पेंसिल ले लिया। अब आज हम लोग मैथ्स में पता है क्या पढ़ेंगे? मैथ्स में हम लोग पढ़ेंगे, यहाँ पे सबसे देखिए, पहले देखिए ऊपर, एकदम ऊपर की हेडिंग देखिए क्या लिखा है, I N S I D E inside. Inside means अंदर की तरफ, एंड मीन्स और, O U T S I D E outside means बाहर की तरफ। इसमें आपको देखना है बेटा कौन अंदर है और कौन बाहर है, इनसाइड एंड आउटसाइड, ठीक है। अब आएंगे हम यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए एक बच्चा है जो घर के अंदर है, दिख रहा है ना, ये वाला बच्चा देखिए, ये ग्रीन शर्ट पहना है, ये अंदर की तरफ है, ठीक है। और एक बच्चा है जो येलो शर्ट पहना है, ये बाहर की तरफ है। तो ग्रीन शर्ट में कौन है? ग्रीन शर्ट में कौन है भाई? हमको तो लग रहा है कि ग्रीन शर्ट में वीर है, वीर है ना, ये देखिए ग्रीन शर्ट में। और येलो में कौन है? येलो में लग रहा है हमको अनंत है, ठीक है। ये तो अनंत है भाई, येलो कलर का शर्ट पहना है। तो इसमें क्या है बेटा, देखिए वीर जो है वो घर के अंदर है, वो ग्रीन शर्ट में है, वो अंदर है, और आ, येलो जो पहना है वो घर के बाहर है, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो ग्रीन शर्ट है उसका नाम सुनील है, ठीक है। यहाँ पे हम वीर जो है यहाँ पे देखिए कार में बैठा है, अनंत यहाँ कार के बाहर है। तो जो घर के अंदर है बेटा वो सुनील है, ठीक है। सुनील यहाँ पे देखिए लिखा है Sunil is inside the house, Sunil घर के अंदर है। And Adnan is outside the house, और अदनान जो है वो घर के बाहर है। ये येलो शर्ट में जो है ये वाला आ, ये, ठीक है, ये अदनान है और ये सुनील है, ठीक है। तो सुनील घर के अंदर है और अदनान घर के बाहर है, ठीक है। इतना समझ में आपको आ गया। जो अंदर की तरफ रहेगा बेटा वो इनसाइड, जो बाहर रहेगा वो आउटसाइड, ठीक है। अब हम आएंगे नेक्स्ट पिक्चर पे, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, एक कार दिख रही है आप सभी को, देखिए कार दिख रही है ना, तो कार के अंदर एक बच्चा बैठा हुआ है, ग्रीन कलर का पहना है, वो वीर है, और, अ, येलो कलर का एक पहना हुआ है, वो कौन है, अनंत है। तो आपको क्या करना है इसमें, ये देखिए, write T for inside and O for outside one, ठीक है। जो अंदर है, जो अंदर की तरफ है, उसके सामने वाले बॉक्स में हमको टी लिखना है, सॉरी टी नहीं है, आई है, ठीक है। क्या लिखना है, आई लिखना है। और जो बाहर की तरफ है उस वाले बॉक्स में आपको क्या लिखना है, ओ लिखना है, ठीक है। समझ में आ गया इतना। अब क्या करेंगे आप, देखिए यहाँ पे जो ग्रीन में है उसके सामने देखिए एक बॉक्स बना हुआ है, बॉक्स दिख रहा है आप सभी को, बॉक्स दिख रहा है ना। तो वो कार के अंदर है, तो उसके सामने हम क्या लिखेंगे, आई, ठीक है। छोटा सा आई बन गया हमारा, देखिए आ, आई नहीं, ये तो टी बन जा रहा है, ये आई हो गया। और देखिए येलो में ये, ये जो है कार के बाहर है, तो इस पे हम क्या बनाएंगे, ओ, ठीक है। क्या बनाएंगे, ऐसे बॉक्स के अंदर ओ बना देंगे, ठीक है। बन गया है ना ओ आपका। फिर आएंगे हम नेक्स्ट पिक्चर पे। यहाँ पे क्या है, देखिए एक बैग रखा है, बैग के अंदर एक ग्रीन बुक है और ब्लू वाली जो है वो कहाँ है, वो बैग के बाहर है। तो जो बुक के अंदर है वो इनसाइड हुई, तो उसके सामने हम क्या लिखेंगे, आई, यहाँ पे आई, ठीक है। और जो ब्लू वाली है वो बैग के बाहर है, तो वो आउटसाइड हुई, उसमें हम क्या भरेंगे, ओ, ऐसे ओ बना देंगे। सो, ये ओ है, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया लेकिन ओ है, ठीक है, समझ जाइएगा इतना, ठीक है। अब आएंगे हम नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। नेक्स्ट पेज आप सब देखिए, इसमें क्या है बेटा, less and more. Less means क्या होता है, कम, एंड मीन्स और, मोर मीन्स ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे देखिए L E double S less, A N D and, M O R E more, ठीक है। यहाँ पे देखिए, देखिए दो पार्ट्स में कुछ बच्चे हैं, कुछ बच्चे देखिए जैसे हैं, सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, ठीक है। देखिए इधर कितने हैं, वन टू थ्री फोर, इस साइड फोर हैं, ठीक है। और दूसरी तरफ कितने हैं, one two three four five six, six हैं, ठीक है। तो एक तरफ ज़्यादा है, एक तरफ कम है, ठीक है। तो अब हमको देखना है बेटा कि इस तरफ बॉयज़ हैं, ये बॉयज़ कम है एंड गर्ल्स, देखिए गर्ल्स ज़्यादा है ना, ज़्यादा दिख रही है ना। तो अब आपको क्या करना है बेटा, इसमें जिस तरफ जो कम रहेगा वहाँ पे आपको क्या करना है, वहाँ पे आपको ऐसे यहाँ पे देखिए write M for more object, जो ज़्यादा है उसके सामने हमको एम लिखना है, and L for less object, जहाँ पे कम है वहाँ पे हमको एल लिखना है। यहाँ पे देखिए मैंगोज देखिए, तो दिख रहे हैं ना मैंगो, ढेर सारे मैंगो दिख रहे हैं हम। देखिए one two three four five six seven eight nine ten, यहाँ पे टेन मैंगोज हैं, तो टेन टेन मैंगो हैं, तो फिर क्या करेंगे यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एम ज़्यादा है ना तो हो गया एम, ठीक है। हम्म और ये क्या है, ब्रिंजल है। ब्रिंजल कितने हैं, कम दिख रहे हैं, काउंट करते हैं इनको, one two three four five six, six ही ब्रिंजल है। बैगन सिक्स है ना, तो यहाँ पे ये कम है, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एल, ठीक है। अब आएंगे हम नेक्स्ट पिक्चर पे। यहाँ पे देखिए दो बर्ड्स दिख रही हैं, देखिए एक येलो कलर में एक ऑरेंज कलर में, ठीक है, एक पिंजड़े में दो हैं, ठीक है, वन टू, और दूसरे वाले में पिजन है क्या, पिजन है, उसमें कितने हैं, वन टू थ्री, उसमें थ्री हैं। तो पिजन जहाँ है, जो पिजन है उस वो ज़्यादा है, तो उसके सामने हम लोग क्या लिखेंगे, एम, ठीक है। सॉरी अच्छे से बनाते हैं इसको, एम, ठीक है। और जो बर्ड्स ये दोनों दिख रही हैं कलरफुल, ये कम है, तो इसके सामने हम लिखेंगे एल, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज बेटा आप सबकी कंप्लीट हो गई है। मैथ्स की क्लास में आज इतना ही। इसको सब लोग पेंसिल से अपने फिल कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज मैथ्स की क्लास में बस इतना ही, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय बेटा।